इकाई दो, अंग्रेजी शासनकाल के अंतर्गत भारत में कृषि संरचना। इकाई की रूपरेखा दो दशमलव शून्य, उद्देश्य दो दशमलव एक, प्रस्तावना दो दशमलव दो, अंग्रेजी शासन की स्थापना से पूर्व कृषि संरचना का स्वरूप दो दशमलव तीन, भारत की आर्थिक सामाजिक व्यवस्था में कृषकों की स्थिति दो दशमलव चार, अंग्रेजी शासनकाल के अंतर्गत कृषि संरचना सत्रह ईस्वी से उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी। दो दशमलव चार दशमलव एक, द्वैत शासन के अंतर्गत कृषि संरचना। दो दशमलव चार दशमलव दो, स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था और कृषि संरचना। दो दशमलव चार दशमलव तीन, रैयतवाड़ी व्यवस्था एवं कृषि संरचना। दो दशमलव चार दशमलव चार, महलवाड़ी व्यवस्था में कृषि संरचना। दो दशमलव चार दशमलव पाँच, बेंटिक व कर्जन के शासनकाल में कृषि संरचना का विकास। दो दशमलव पाँच, कृषि संरचना का प्रभाव। दो दशमलव छह, सारांश। दो दशमलव सात, अभ्यासार्थ प्रश्न। दो दशमलव आठ, संदर्भ ग्रंथों की सूची। दो दशमलव एक, प्रस्तावना। कृषि की व्यवस्था एवं संरचना अर्थव्यवस्था का महत्वपूर्ण अंग है। भारत में कृषि की व्यवस्था प्राचीन काल से ही अर्थव्यवस्था का आधार बनी रही है। इस व्यवस्था में मानव सभ्यता के विकास से लेकर वर्तमान समय तक विभिन्न परिवर्तनों एवं स्वरूपों को प्रोत्साहन मिला। कृषि संरचना निरंतर रूप में परिवर्तित होती गई। अंग्रेजी शासनकाल में इस स्थिति में क्रांतिकारी परिवर्तनों को प्रोत्साहन मिला था। भारत में प्रमुख रूप से कृषि का षड्यंत्र पूर्ण इतिहास रहा। विभिन्न विद्वानों ने अपने विवरणों में भारत के विभिन्न क्षेत्रों में भूमि व्यवस्था तथा सामाजिक व्यवस्था के उद्भव का लेखा जोखा प्रस्तुत किया है। इस क्षेत्र में भारतीय सामाजिक ढांचे में कृषकों की स्थिति व उनके स्थान, ऐतिहासिक विश्लेषणात्मक विवेचन महत्वपूर्ण आधार माना जाता है। इसी प्रकार कृषि अर्थव्यवस्था तथा राजनीतिक प्रणाली भी इसका प्रमुख अंग रहा है। कृषि संरचना में इस विचारधारा का स्पष्टीकरण किया जाना कि भारत में कृषकों के विभिन्न वर्गों के द्वारा अन्याय, शोषण व अत्याचार से मुक्ति प्राप्त करने, उनका विरोध करने, सामाजिक, आर्थिक व राजनीतिक व्यवस्था के निर्माण करने में महत्वपूर्ण विवेचना मानी जाती है। दो दशमलव दो, अंग्रेजी शासन की स्थापना से पूर्व कृषि संरचना का स्वरूप। भारत में अंग्रेजी शासन की स्थापना से पूर्व मुख्यतः मुगल सम्राटों का शासन एवं प्रशासन का स्वरूप विद्यमान था। ये मुगल काल पंद्रहवीं शताब्दी से लेकर अठारहवीं शताब्दी तक निरंतर रूप में बना रहा। मुगल काल में प्रमुख रूप से मुगल सम्राट अकबर के शासनकाल के अंतर्गत कृषि व्यवस्था के क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य किए गए थे।
मूरलैंड की तथ्यपूर्ण धारणा से ये सत्यता पूर्ण प्रमाणित होती है कि मुस्लिम युग में भारतीय राजनीति के अंतर्गत तीन महत्वपूर्ण अंग थे। एक, सार्वभौमिक शासनकर्ता। दो, सेना जिन्होंने शासन को समर्थन दिया। तीन, कृषक। मुगल काल में कृषक अपनी भूमि के उत्तराधिकारी, स्वामित्व के अधिकारों का उपभोग करते थे। कभी कभी भूमि को बेचा जाता था। कृषक उस भूमि का राजस्व या किराया नगर रूप में अथवा उत्पादन के हिस्से के रूप में भुगतान किया करते थे। परिणाम स्वरूप कृषकों को उनके स्वामित्व अधिकार से वंचित नहीं किया जाता था। भूमि पर खेती करना सामाजिक कार्य के रूप में माना जाता था। इसके कारण कृषकों के अधिकारों को हमेशा स्वीकृति प्रदान की जाती थी। इस क्षेत्र में कृषकों के द्वारा जमींदारों का विरोध किया गया, लेकिन यह सीमित रहा। फ़सल का हिस्सा अथवा भू राजस्व का निर्धारण निश्चित होता था, जिससे कि लगान एकत्रित करने में किसी प्रकार की कठिनाई न हो। यद्यपि इस व्यवस्था को सख्ती से लागू किया गया था, तथापि राजनीतिक अस्थिरता, आर्थिक व संप्रभुता के संकट की स्थिति में व्यवस्था के नियमों का उल्लंघन किया गया था। पृष्ठ सत्ताईस। मुगल काल में जब भी ऐसा प्रतीत हुआ कि शक्ति कमज़ोर हो गई, उस स्थिति में महत्वाकांक्षी जमींदारों व स्थानीय सरदारों ने मुगल सम्राट के विरुद्ध विद्रोह किए। इस कार्य हेतु जमींदारों ने कृषकों का सहयोग प्राप्त किया। अकबर के शासनकाल के पश्चात इस प्रकार के विद्रोह निरंतर रूप में बढ़े तथा औरंगज़ेब के शासनकाल में सत्रहवीं शताब्दी में ये विद्रोह अपनी चरम सीमा पर पहुँच चुके थे। इस दृष्टि से सोलह सौ उनहत्तर ईस्वी से 1722 ईस्वी तक दिल्ली के निकट आगरा धौलपुर क्षेत्र में जाटों के विद्रोह प्रमुख रूप में हुए। ये संघर्ष केंद्रीय सत्ता तथा मध्यस्थों के बीच बना रहा। मध्यस्थों को कृषकों द्वारा सहयोग व समर्थन प्राप्त हुआ, लेकिन इस समय कृषकों को उनके उद्देश्यों में सफलता नहीं मिली। कृषकों को इस समय उन स्थानों पर पलायन करना पड़ा जहाँ की खेती करने की पूर्ण संभावनाएँ थीं। मुगल शासनकाल में समस्या ये थी कि कृषकों को अत्यधिक कृषि उत्पादन के लिए किस प्रकार प्रोत्साहित किया जाए, मुगल सम्राटों की राजस्व प्रत्यक्ष रूप में अनुपात में हुआ करती थी। इसी प्रकार कृषकों का भूमि पर कानूनी अधिकार होने की तुलना में उन्हें भूमि पर खेती करने का अधिकार दिया जाना अत्यधिक महत्वपूर्ण था। मुगल काल में लोगों का सामाजिक जीवन विभिन्न व्यवस्थाओं अथवा गाँवों में संगठित हुआ करता था। इन गाँवों के अधिकांश संगठनों में एक ही संप्रदाय के लोग निवास किया करते थे। सामाजिक व्यवस्था और भूमि की जोत एक दूसरे से जुड़े हुए थे। सामान्यतः भूमि संप्रदाय के स्वामित्व व्यवस्था पर आधारित थी। मुगल सम्राटों ने जब अपने स्थानीय सरदारों व राजाओं के क्षेत्रों में परिवर्तन की नीति को अपनाया, उसके परिणाम स्वरूप ग्रामीण समुदाय के केंद्रीय शक्ति के साथ राजस्व के फलस्वरूप जुड़ गया।
परिणाम स्वरूप ग्रामीण समाज में बाहरी राजस्व व्यवस्था के कारण गतिरोध, असंतोष एवं विद्रोह के बीच इस समय से बो दिए गए थे। प्रोफेसर हबीब ने चार विभिन्न प्रकार की कृषक श्रेणियों का उल्लेख मुगल काल का किया है। एक, जमींदार। दो, धनिक कृषक। तीन, निर्धन कृषक। चार, भूमिहीन मजदूर अथवा कृषक। मुगलों के अंतर्गत कृषि उत्पादन का तरीका पिछड़ा हुआ था। सिंचाई के उद्देश्य से नहरों का निर्माण कुछ ग्रामीण क्षेत्रों में नहीं किया गया था। संगठित बाजारों की संख्या बहुत कम थी। इसी प्रकार आवागमन और ऋण सुविधाओं की भी कमी थी। दो दशमलव तीन, भारत की आर्थिक सामाजिक व्यवस्था में कृषकों की स्थिति। भारतीय सभ्यता के उद्भव के साथ आर्थिक व सामाजिक व्यवस्था का प्रमुख रूप में विकास हुआ। आर्थिक क्षेत्र में कृषि मुख्य व्यवसाय रहा। अधिकांश लोग यद्यपि अन्य उद्योग धंधे व व्यवसाय किया करते थे, लेकिन कृषि कार्य अधिकाधिक संख्या में किया करते थे। इस क्षेत्र में कृषक कृषि संबंधी कार्य किया करते थे तथा वर्तमान में भी उनका ये प्रमुख कार्य है। सामाजिक व्यवस्था के क्षेत्र में यद्यपि विभिन्न वर्गों का उदय हुआ, लेकिन कृषक वर्ग उल्लेखनीय वर्ग रहा, जिसके द्वारा कृषि उत्पादन कर आम लोगों के लिए खाद्य सामग्री उपलब्ध होना संभव होता है। यद्यपि इस वर्ग का समाज में निम्न व शोषण पूर्ण स्थान रहा, तथापि इस वर्ग की अर्थव्यवस्था में उल्लेखनीय स्थिति रही। डैनियल थोर्नर ने कृषकों की सामाजिक व आर्थिक दृष्टि से तीन महत्वपूर्ण श्रेणियों का उल्लेख किया है। एक, भूमि से प्राप्त होने वाली आय का प्रकार। अ, लगान। ब, स्वयं के उत्पादन से लाभ। स, मजदूरी। पृष्ठ 28। दो, अधिकारों की प्रकृति। अ, स्वामित्व। ब, किराएदार के रूप में। स, फ़सल के भागीदार। द, किसी प्रकार के अधिकार प्राप्त न होना। तीन, वास्तविक रूप में किया गया कृषि कार्य। अ, अनुपस्थित कृषक जो कोई कार्य नहीं करते थे। ब, जो कुछ कार्य करते थे। स, वास्तविक कृषकों के द्वारा किया गया पूर्ण कार्य जो कि परिवार के सदस्यों के साथ मिलकर किया गया परिश्रम। द, मजदूरी प्राप्त करने के लिए पूर्ण रूप से दूसरों के लिए किया गया कार्य। उक्त आधार पर थोर्नर ने भारत के कृषकों के वर्गगत ढांचे का मॉडल इस रूप में विवेचित किया है। एक, मालिक। इन्हें भूमि पर से मालिकाना अधिकार के रूप में आय प्राप्त होती थी। मालिक किराएदारों, फ़सल के भागीदारों से भू राजस्व एकत्रित करते थे। इनमें बड़े जमींदार व धनवान जमींदार होते थे। दो, किसान। कृषि कार्य करने वाले कृषक। कानूनी अथवा परंपरागत भूमि पर अधिकार होता था। इनमें छोटे कृषक व किराएदार के रूप में कृषक होते थे।
तीन, मजदूर, अ, निर्धन किराएदार, कृषक, ब, फ़सल भागीदार, स, भूमिहीन मजदूर। रूस व चीन के समाज में जो कृषि संरचना व व्यवस्था का स्वरूप रहा एवं जिसका विवेचन लेनिन व माओ ने किया, उसके आधार पर भारत में कृषि संरचना का स्वरूप इस रूप में देखा जा सकता है। एक भूस्वामी, दो धनिक कृषक, तीन मध्यम कृषक, चार निर्धन कृषक, पाँच भूमिहीन मजदूर। Statistical abstractor of British India 1943 ईस्वी के आंकड़ों के अनुसार भारत में 1931 ईस्वी तक कृषि क्षेत्र में लाभप्रद रोजगारित संख्या यहाँ तालिका के रूप में दर्शाई गई है। ये तालिका इस प्रकार है। व्यवसाय, कृषि जोत लगान वसूली, संख्या बत्तीस लाख सत्तावन हज़ार तीन सौ इक्यानवे। कृषि व्यवसाय में कार्यरत कृषकों का प्रतिशत दो दशमलव नौ, कुल जनसंख्या का प्रतिशत दो दशमलव एक। कर्ता अकृषि जोत स्वामी, खेतिहर भूस्वामी, संख्या दो करोड़ सत्तर लाख छह हज़ार एक सौ। कृषि व्यवसाय में कार्यरत कृषकों का प्रतिशत छब्बीस दशमलव दो, कुल जनसंख्या का प्रतिशत सत्रह दशमलव पाँच। व्यवसाय किराएदार कृषक, संख्या तीन करोड़ इकतालीस लाख तिहत्तर हज़ार नौ सौ चार। कृषि व्यवसाय में कार्यरत कृषकों का प्रतिशत तैंतीस दशमलव शून्य, कुल जनसंख्या का प्रतिशत बाईस दशमलव दो। व्यवसाय कृषि मजदूर, संख्या तीन करोड़ चौदह लाख अस्सी हज़ार दो सौ उन्नीस। कृषि व्यवसाय में कार्यरत कृषकों का प्रतिशत इकतीस दशमलव शून्य, कुल जनसंख्या का प्रतिशत बीस दशमलव पाँच। व्यवसाय विशेष उत्पादक फ़सल कृषक, संख्या चौबीस लाख छियासी हज़ार सात सौ सत्रह। कृषि व्यवसाय में कार्यरत कृषकों का प्रतिशत दो दशमलव सात, कुल जनसंख्या का प्रतिशत एक दशमलव छह। व्यवसाय अन्य संपत्ति एजेंट, मैनेजर आदि, संख्या दो लाख सत्ताईस हज़ार दो सौ उनसठ। कृषि व्यवसाय में कार्यरत कृषकों का प्रतिशत शून्य दशमलव दो, कुल जनसंख्या का प्रतिशत शून्य दशमलव एक। कुल उत्पादन संख्या नौ करोड़ छियासी लाख इकतीस हज़ार पाँच सौ नब्बे। कृषि व्यवसाय में कार्यरत कृषकों का प्रतिशत छियानवे दशमलव शून्य, कुल जनसंख्या का प्रतिशत चौंसठ दशमलव शून्य। व्यवसाय वन संख्या तीन लाख दस हजार चार सौ बयानवे, कृषि व्यवसाय में कार्यरत कृषकों का प्रतिशत शून्य दशमलव दो, कुल जनसंख्या का प्रतिशत शून्य दशमलव दो। व्यवसाय पशुधन संख्या पैंतीस लाख बारह हजार पैंसठ, कृषि व्यवसाय में कार्यरत कृषकों का प्रतिशत तीन दशमलव आठ, कुल जनसंख्या का प्रतिशत दो दशमलव तीन। व्यवसाय कुल कृषिगत व्यवसाय संख्या दस करोड़ चौबीस लाख चौवन हजार एक सौ सैंतालीस, कृषि व्यवसाय में कार्यरत कृषकों का प्रतिशत सौ दशमलव शून्य, कुल जनसंख्या का प्रतिशत छियासठ दशमलव पाँच। व्यवसाय लाभ के उद्देश्य से संख्या पंद्रह करोड़ उनतालीस लाख सोलह हजार पचास, कृषि व्यवसाय में कार्यरत कृषकों का प्रतिशत डैश, कुल जनसंख्या का प्रतिशत डैश। यहाँ ये तालिका समाप्त होती है। पृष्ठ उनतीस। उक्त तालिका के आधार पर ये स्पष्ट होता है कि भारत के अधिकांश गरीब किसान किराएदार कृषक की श्रेणी में आते थे। इस दृष्टि से ये कहना स्पष्ट होगा कि पैंसठ से सत्तर प्रतिशत भारत की कृषि जनसंख्या भूमिहीन थी। उक्त आंकड़े भारत की कृषि संरचना के पिरामिड स्वरूप को दर्शाते हैं। अतः जो कृषक भूमि व अधिकार प्राप्त थे, वे संख्या में कम थे, जबकि वे कृषक जो कि वास्तव में भूमि पर खेती करते थे, वे ज्यादा थे तथा उन्हें अधिकार प्राप्त नहीं थे। कृषकों की विभिन्न श्रेणियों की जाति, धर्म आदि के रूप में सामाजिक संरचना भारत के विभिन्न क्षेत्रों में भिन्न भिन्न रूप में विद्यमान थी। इस दृष्टि से भूस्वामी और धनिक भूमिपति उच्च जाति से संबंधित हुआ करते थे। इनमें ब्राह्मण, ठाकुर, बनिए उत्तरी भारत में प्रमुख थे। आंध्र प्रदेश में कामा, रेड्डी व राव तथा मैसूर राज्य में ओक्का, बिग और लियागत होते थे। गुजरात क्षेत्र में पट्टेदार एवं महाराष्ट्र में कुंभी, मराठा व देशमुख हुआ करते थे। ये सब स्थानीय भूमि प्राप्त व शक्तिशाली जाति होती थीं। गांव के स्तर पर ये वर्ग एक छोटी इकाई का निर्माण करते थे। मध्यम एवं गरीब किसान प्रायः ऋण में दबे हुए होते थे। ये कृषक वर्ग मुख्य रूप में परंपरागत किसान होते थे, जिनमें खेती करने वाले कृषक, कारीगर आदि होते थे। जो भूमिहीन मजदूर होते थे, वे अधिकांशतः अस्पृश्य जाति, हरिजन आदि से संबंधित होते थे। उदाहरण स्वरूप उत्तर प्रदेश में कृषि कार्य करने वाले वर्ग का विशाल समूह था, जिसमें अस्पृश्य जाति, चमार, हरिजन आदि वर्ग से संबंधित कार्यकर्ताओं को कृषि कार्य में लगाया जाता था। इसी भांति एक ही जाति अथवा धर्म संप्रदाय के कृषक भी कृषि क्षेत्र में कार्यरत थे। इस वर्ग में से कुछ के पास टुकड़ों में भूमि बिखरे हुए रूप में थी, अर्थात कुछ एक स्थान पर, कुछ दूसरे स्थान पर भूमि पर अधिकार हुआ करता था। कुछ कृषकों के पास निर्धारित व निश्चित अवधि के लिए भूमि पर अधिकार होता था। इस दृष्टि से या तो उन्हें स्थायी रूप में अथवा साल दर साल के लिए लीज पर भूमि प्राप्त होती थी।
इस प्रकार समाज व आर्थिक क्षेत्र में कृषक वर्ग तथा उनका आर्थिक स्तर भारतीय कृषि संरचना में उल्लेखनीय स्थान रखता है। दो दशमलव चार अंग्रेजी शासनकाल के अंतर्गत कृषि संरचना सत्रह ईस्वी से उन्नीस ईस्वी। ऐतिहासिक तथ्यों के आधार पर ये स्पष्ट है कि बंगाल में सर्वप्रथम सत्रह ईस्वी में बक्सर युद्ध में सफलता प्राप्त करने के पश्चात अंग्रेजों ने अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी के शासक की स्थापना की थी। यद्यपि मुगल सम्राट जहांगीर के द्वारा 1616 ईस्वी में अंग्रेजों को व्यापारिक कंपनी के रूप में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना करने का अधिकार प्रदान किया गया था, जिसके आधार पर कंपनी केवल व्यापारिक कंपनी थी और व्यापारिक गतिविधियाँ कर सकती थी। लेकिन सत्रह ईस्वी में बंगाल के नवाब मीर कासिम को पराजित करने के पश्चात अंग्रेजों ने बंगाल में कंपनी के अंग्रेजी शासन की स्थापना की थी। इस समय से कंपनी व्यापारिक कंपनी होने के साथ साथ राजनीतिक सत्ता के रूप में भी स्थापित हो गई थी। सत्रह ईस्वी के पश्चात अंग्रेजों ने अपने हस्तक्षेप, कूटनीति व छलपूर्ण नीति के आधार पर भारत की विभिन्न देशी शक्तियों को पराजित करना प्रारंभ किया था तथा अपनी सार्वभौम सत्ता को उन देशी रियासतों में स्थापित किया। परिणाम स्वरूप अंग्रेजों ने उन्नीस ईस्वी तक भारत में शासन किया। अंग्रेजों ने लगभग 200 वर्षों तक भारत पर शासन किया एवं उनका प्रभाव बना रहा। इस स्थिति में भारतीय समाज के लगभग सभी क्षेत्रों में परिवर्तन को संभव बनाया। पृष्ठ तीस। दो दशमलव चार दशमलव एक द्वैत शासन के अंतर्गत कृषि संरचना। सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में अंग्रेजी कंपनी को बंगाल के दीवानी अधिकार प्राप्त हुए थे। इस दृष्टि से 12 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी के फरमान के अनुसार मुगल सम्राट शाह आलम ने 26 लाख रुपए वार्षिक के बदले दीवानी का अधिकार अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी को सौंप दिया था। फरवरी सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में नजमुद्दौला मीर जाफर के पुत्र को नवाब बनाने की अनुमति दे दी गई, लेकिन शर्त ये थी कि निजामत का लगभग समस्त कार्य कंपनी के अधीन तथा दीवानी मामले नायब सूबेदार जिसे कंपनी मनोनीत करेगी और उसे कंपनी की अनुमति के बिना हटाया नहीं जा सकेगा, सौंप दे। इस प्रकार मुगल सम्राट से अंग्रेजी कंपनी को दीवानी तथा बंगाली सूबेदार का दायित्व प्राप्त हो गया था। अंग्रेजी कंपनी ने दीवानी कार्य के लिए दो उप दीवान बंगाल के लिए मोहम्मद रजा खां और बिहार के लिए राजा शिताब राय नियुक्त किए। मोहम्मद रजा खां उप नाजिम के रूप में भी कार्य करते थे। इस भांति समस्त दीवानी एवं निजामत का कार्य भारतीयों द्वारा ही संचालित होता था। इस व्यवस्था हेतु उत्तरदायित्व कंपनी का हुआ करता था। ये व्यवस्था द्वैत प्रणाली भी कहलाती थी।
अंग्रेजी कंपनी के शासनकाल में कृषि की जो व्यवस्था व ढांचा विकसित हुआ, उससे भूमि का उपजाऊपन नष्ट हो गया तथा किसान भूखों मरने लगे। कंपनी ने लगान वसूली करने के उद्देश्य से ठेके की प्रथा को अपनाया। इस व्यवस्था के अनुसार भूमि एक वर्ष के लिए ठेके पर दे दी जाती थी। जो व्यक्ति ठेके पर लेता था, वो भूमि की उर्वरता को बढ़ाने व बनाए रखने के लिए कुछ नहीं करते थे। इस प्रकार वे कृषकों से मनमाना लगान वसूल करते थे। कृषकों पर अत्याचार, शोषण में वृद्धि हुई। अंग्रेजी कंपनी के कर्मचारियों में धन लोलुपता की प्रवृत्ति विद्यमान थी, क्योंकि उन्हें कंपनी के संचालकों को धन देना होता था। इस धनराशि की वसूली हेतु अंग्रेज कर्मचारी किसानों से अधिकाधिक लगान वसूल करने के लिए बाध्य होते थे। भू राजस्व वसूली हेतु नायब दीवान असफल रहे। परिणाम स्वरूप उनके स्थान पर अंग्रेजी कंपनी द्वारा आमिल नामक कर्मचारी नियुक्त किया गया। 1770 ईस्वी में बंगाल में भयंकर अकाल पड़ा। इस अकाल की स्थिति में भी आमिल कृषकों का शोषण करते रहे। इस स्थिति में किसान व जानवर भूख से मर गए। अंग्रेजी गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग्स ने अपने काल 1772 ईस्वी में भारत में विद्यमान कृषि संरचना अथवा व्यवस्था में परिवर्तन की नीति को अपनाया। इस वर्ष बंगाल में विद्यमान द्वैत प्रणाली को समाप्त कर दिया गया। वारेन हेस्टिंग्स ने मोहम्मद रजा खां तथा राजा शिताब राय को पदच्युत कर दिया। इस समय कलकत्ता परिषद और उनके प्रधान को मिलाकर राजस्व बोर्ड की स्थापना की गई। बोर्ड के द्वारा कर वसूली हेतु संग्राहक नियुक्त किए गए, जिनका मुख्य कार्य कर व्यवस्था को सुचारू बनाना था। अंग्रेजी कंपनी का कोष मुर्शिदाबाद से कलकत्ता लाया गया। वारेन हेस्टिंग्स ने समस्त भूमि का स्वामी कंपनी को माना। जमींदारों को केवल कर संग्रहकर्ता ही माना, जिन्हें कृषकों से भू राजस्व एकत्रित करने के लिए अधिकार प्रदान किया गया। वारेन हेस्टिंग्स के शासनकाल में प्रारंभ में 1772 ईस्वी में भू राजस्व एकत्रित करने के अधिकार ऊंची बोली वाले को पांच वर्ष के लिए नीलाम कर दिए गए थे। 1773 ईस्वी में भू राजस्व संग्रह की व्यवस्था में कुछ परिवर्तन किए गए। कंपनी ने भ्रष्ट तथा निजी व्यापार में लगे कलेक्टरों को पदच्युत किया तथा उनके स्थान पर जिलों में भारतीय दीवान नियुक्त किए गए। उनका कार्य निरीक्षण करने के लिए छह प्रांतीय परिषदें नियुक्त की गईं। ये सभी कलकत्ता स्थित राजस्व समिति के अधीन होते थे। पृष्ठ इकतीस। कृषि एवं भूमि के क्षेत्र में ये पंचवर्षीय व्यवस्था असफल रही। ठेकेदारों ने कृषकों का शोषण किया व उनसे अधिकतम कर प्राप्त करने का प्रयास किया। भूमि की क्षमता अधिक मानी जाती थी तथा भू राजस्व कर अत्यधिक निश्चित किया जाता था। 1776 ईस्वी में पंचवर्षीय ठेके की समाप्ति पर पुनः एक वर्षीय प्रणाली अपनाई गई तथा भू राजस्व कर एकत्रित करने के अधिकार नीलाम कर दिए गए थे।
जमींदारों की स्थिति को इस समय अपेक्षाकृत अच्छा समझा गया। कृषकों की स्थिति शोषणपूर्ण बनी रही। सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में पुनः इस कृषि व्यवस्था में सुधार किया गया। जिलों में पुनः कलेक्टर नियुक्त किए गए, लेकिन उन्हें भू राजस्व कर निश्चित करने का अधिकार नहीं दिया गया था। इस क्षेत्र में कानून को पुनः नियुक्त किए गए। कलकत्ता स्थित राजस्व समिति को निरीक्षण का कार्य सौंपा गया था। दो दशमलव चार दशमलव दो स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था और कृषि संरचना। अंग्रेजी गवर्नर जनरल लॉर्ड कॉर्नवालिस के शासनकाल में कृषि ढांचे में महत्वपूर्ण परिवर्तन किए गए। इस क्षेत्र में सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में भूमि व्यवस्था को स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था के रूप में लागू किया गया। इस व्यवस्था के अंतर्गत जमींदारों को भूमि का स्वामी मान लिया गया। भूमि के लगान का आठ बटे नौ भाग कंपनी को देना था तथा एक बटा नौ भाग अपनी सेवाओं के लिए अपने पास रखना था। इस व्यवस्था में भू राजस्व की धनराशि स्थायी रूप में निश्चित कर दी गई, जो कि नियमित रूप में समय पर कंपनी के कोष में जमा करने की व्यवस्था की गई थी। स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था के अंतर्गत जमींदारों को भूमि पर पूर्णतया स्वामित्व के अधिकार प्रदान किए गए थे। इस व्यवस्था के फलस्वरूप भूमि पर नियंत्रण रखने के क्षेत्र में ढांचागत परिवर्तनों को प्रोत्साहन मिला। बंगाल के जमींदारों ने ग्रामीण समाज में शक्तिशाली वर्ग का निर्माण किया। भू राजस्व वसूली के अधिकार के फलस्वरूप उनकी स्थिति और मजबूत और सुदृढ़ बन गई थी। आर्थिक शक्ति व राजनीतिक महत्वता के क्षेत्र में उन्होंने शक्तियां प्राप्त कर ली थीं। बंगाल में केंद्रीय शक्ति व कृषकों के मध्य जमींदार महत्वपूर्ण कड़ी थे। अंग्रेजों की दृष्टि में भूमि की स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था का स्वरूप ब्रिटिश साम्राज्य के निर्माण के लिए वफादार वर्ग का निर्माण करना था, लेकिन ये व्यवस्था कृषकों के दृष्टिकोण से अन्यायपूर्ण थी। इस व्यवस्था ने कृषकों के भूमि पर से प्राकृतिक व स्वामित्व के वास्तविक अधिकार से उन्हें वंचित कर दिया था। भूमि के स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था ने कृषकों की स्थिति में किसी भी प्रकार के परिवर्तन को संभव नहीं बनाया था। जमींदारों की स्थिति भी वास्तविक रूप में संतोषजनक नहीं थी। जो जमींदार भू राजस्व की धनराशि का भुगतान करने में असफल रहता था, उसके भूमि पर से अधिकार समाप्त कर दिए जाते थे। भूमि के अधिकार नीलाम कर दिए जाते थे, उनके स्थान पर नए जमींदारों को नियुक्त कर दिया जाता था। लेकिन इस समय जमींदारों को ये अधिकार प्राप्त था कि वे जिन कृषकों को भूमि किराए पर दिया करते थे, उनसे वे अपनी शर्तों पर व्यवस्था निर्धारित कर सकते थे। इससे कृषकों पर गैर कानूनी करों को लागू किया गया। परिणाम स्वरूप कृषकों के शोषण में वृद्धि हुई। अंग्रेजी शासनकाल में इस व्यवस्था के फलस्वरूप कृषकों व सरकार के बीच बहुत से मध्यस्थ उत्पन्न हो गए, जो अपना अपना हिस्सा प्राप्त करने में लग गए थे। इस व्यवस्था से समाज, जमींदार तथा आसामियों एक दूसरे के विरोधी दलों में बट गया था।
सामाजिक दृष्टिकोण से स्थायी भूमि व्यवस्था दोषपूर्ण थी। कंपनी ने भूपति व किराएदार कृषकों दोनों के हितों की अवहेलना की थी। पृष्ठ बत्तीस। दो दशमलव चार दशमलव तीन रैयतबाड़ी व्यवस्था एवं कृषि संरचना। अंग्रेजी शासनकाल में कृषि के व्यवस्थागत ढांचे की अन्य उल्लेखनीय विशेषता रैयतवाड़ी भूमि व्यवस्था थी। अंग्रेजी गवर्नर जनरल लॉर्ड हेस्टिंग्स के काल में टॉमस मुनरो ने 1820 ईस्वी में जब वो मद्रास का गवर्नर बना, उसने मालाबार, कन्नड़, कोयम्बटूर, मदुरई तथा डिंडीगुल क्षेत्रों में रैयतवाड़ी कर व्यवस्था को लागू किया। इस व्यवस्था के अंतर्गत कृषकों को भूमि का स्वामी माना गया तथा बिना किसी जमींदार अथवा ग्राम समाज के बिचौलिए के सीधे भू राजस्व कर का भुगतान करना होता था। इस व्यवस्था के अंतर्गत किसानों के भूमि पर वंशानुगत अधिकार स्वीकार किए गए। किसान अपनी भूमि को बेच सकता था अथवा भेंट व दान में दे सकता था तथा गिरवी रख सकता था। रैयतवाड़ी व्यवस्था में भू राजस्व कर स्थिर व निश्चित हुआ करता था। मद्रास में इस व्यवस्था को लागू किया गया। प्रत्येक भूमि का कर हमेशा के लिए निश्चित कर दिया गया तथा उसे नकद रूप में वसूल किए जाने की व्यवस्था की गई। कृषकों को इस बात की स्वतंत्रता भी दी गई कि वे अपनी इच्छानुसार किसी खेत में फसल का उत्पादन करें अथवा किसी खेत को बिना जोते छोड़ दें। प्रत्येक भूमि की विस्तृत रूप में नाप की गई। साधारणतः भूमि की लगान दर कम निर्धारित की जाती थी। इस व्यवस्था में बम्बई प्रेसिडेंसी में रैयतवाड़ी भूमि व्यवस्था को लागू किया गया था। इस व्यवस्था में वास्तविक कर का निर्धारण निश्चित कर दिया गया था, जिसे कि 30 वर्ष के लिए निर्धारित किया जा सकता था। इसके पश्चात उसमें पुनः निर्धारण किया जा सकता था। ये परिवर्तन भूमि की किस्म, उत्पादन, भूमि में किए गए सुधार, बचत व लाभ की स्थिति में किया जा सकता था। इस स्थिति के फलस्वरूप कृषकों की श्रेणी में किराएदार कृषक, उप किराएदार, फसल भागीदार कृषकों का उद्भव हुआ। दो दशमलव चार दशमलव चार महलवाड़ी व्यवस्था एवं कृषि संरचना। अंग्रेजी शासनकाल में कृषि व्यवस्था के अंतर्गत भू राजस्व व भूमि की सुचार व्यवस्था के उद्देश्य से महलवाड़ी अथवा मालगुजारी प्रणाली को लागू किया गया था। इस पद्धति में गाँव को एक इकाई के रूप में स्वीकार किया गया। इस दृष्टि से अवध को छोड़कर संयुक्त प्रांतों, पंजाब तथा केंद्रीय प्रांतों में अपनाया गया। जिन क्षेत्रों में महलवाड़ी व्यवस्था को लागू किया गया था, उनमें विभिन्न गाँव सम्मिलित थे। इन गाँवों में एक जाति, कुटुंबी, उत्तराधिकारी से संबंधित सदस्य निवास किया करते थे, इसलिए भूमि पर कृषि भागीदारी के रूप में की जाती थी। इसमें सम्मिलित स्वामित्व व संप्रदाय विशेष की व्यवस्था बनी रहती थी। इस व्यवस्था के अनुसार राजस्व कलेक्टर को ये अधिकार दिया गया कि वो पट्टे के भूमिकर का ब्यौरा स्पष्ट लिखने की सुविधा किसानों को प्रदान करे। ऐसे गाँवों में जहाँ जमींदार नहीं हैं तथा भूमि कर व्यवस्था सीधे किसानों से गाँव के आधार पर निर्धारित की जाती थी।
कलेक्टर को जमींदारों व किसानों के मध्य झगड़ों व विवादों को सुलझाने का अधिकार प्रदान किया गया। उचित न्याय न मिलने पर कलेक्टर उन मुकदमों को दीवानी अदालत में ले जा सकते थे। अंग्रेजी शासनकाल में एल्फिंस्टन ने पेशवा से प्राप्त किए प्रदेशों की भूमि कर व्यवस्था को भी सुचारू बनाया था। इस दृष्टि से उसने बंबई में महलवाड़ी तथा रैयतवाड़ी प्रणाली के सम्मिश्रण से इस प्रदेश की भूमि कर व्यवस्था की थी। इस व्यवस्था में कृषक के अधिकार सर्वेक्षण के पश्चात किए गए तथा भूमि कर के संग्रह आदि का कार्य कुछ वर्षों के लिए पाटिलों को सौंप दिया गया। बंगाल में रैयत के अधिकारों को सुरक्षित करने के लिए 1822 ईस्वी में बंगाल काश्तकारी अधिनियम पारित किया गया, जिससे यदि रैयत अपना निश्चित किराया आदि देती रहे तो उसे विस्थापित नहीं किया जा सकता था। इसी प्रकार विशेष परिस्थितियों को छोड़कर किराया बढ़ाया नहीं जा सकता था। पृष्ठ तैंतीस। दो दशमलव चार दशमलव पाँच बेंटिक व कर्जन के शासनकाल में कृषि संरचना का विकास। गवर्नर जनरल विलियम बेंटिक के शासनकाल के अंतर्गत बंगाल में भूमि कर संग्रहण के लिए प्रभावशाली प्रयास किए गए थे। इस दृष्टि से पश्चिमोत्तर प्रांत में रॉबर्ट मार्टिन्स बर्ट की देखरेख में भूमि की राजस्व व्यवस्था को सुचारू बनाया गया। इस क्षेत्र में बेंटिक सरकार ने 1822 ईस्वी की योजना की पूर्ण रूप से समीक्षा की तथा इस निष्कर्ष पर पहुँची कि इस योजना से लोगों को काफी कठिनाई हुई है। अतः 1833 ईस्वी के रेगुलेशन पारित किए गए, जिसके द्वारा भूमि की उपज तथा भूमि का कर का अनुमान लगाने की पद्धति सरल बना दी गई। इस व्यवस्था में भिन्न भिन्न प्रकार की भूमि के लिए अलग अलग औसत भूमि कर निश्चित किया गया। इस पद्धति में पहली बार जमीनों के मानचित्र तथा पंजीकरण व्यवस्था को लागू किया गया। बेंटिक के काल में लागू की गई व्यवस्था के अनुसार एक भाग की भूमि का सर्वेक्षण किया जाता था, जिसमें खेतों की परिधियाँ निश्चित की जाती थीं और बंजर तथा उपजाऊ भूमि स्पष्ट की जाती थी। इसके पश्चात समस्त भाग का और फिर समस्त ग्राम का भूमि कर निश्चित किया जाता था। भूमि कर का छियासठ प्रतिशत भाग राज्य सरकार का भाग निश्चित किया गया तथा ये व्यवस्था तीस वर्ष के लिए की गई। इस कर के भाग का पुनरीक्षण लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में किया गया, जिसका 50 प्रतिशत भाग कर दिए जाने का सुझाव दिया गया था। लॉर्ड कर्जन के शासनकाल में 1902 ईस्वी में भूमि प्रस्ताव के द्वारा भूमि कर एकत्रित करने में अधिक लचीलापन उत्पन्न करने की योजना निश्चित की गई तथा उपज न होने पर भू राजस्व कर में छूट अथवा कम करने की व्यवस्था की गई।
ये भी व्यवस्था की गई कि यदि कर में वृद्धि करनी हो तो ये वृद्धि धीरे धीरे की जानी चाहिए। कृषि उत्पादन बढ़ाने व कृषकों को राहत देने हेतु सिंचाई के साधनों, नहरों के निर्माण की व्यवस्था की गई। पंजाब भूमि अन्यक्रामण अधिनियम पारित किया गया, जिससे कृषकों की भूमि का गैर कृषकों के पास हस्तांतरित होना समाप्त हो गया। 1904 ईस्वी में एक सहकारी ऋण समिति अधिनियम पारित किया गया, जिससे कृषकों को थोड़ी दर पर उधार मिल सकता था। इसी भांति एक महानिरीक्षक के अधीन साम्राज्य कृषि विभाग स्थापित किया गया, जिससे भारतीय कृषि, पशुधन और कृषि विकास में वैज्ञानिक तरीकों के प्रयोग को बढ़ावा दिया जा सके। इस प्रकार अंग्रेज, जिन्होंने उन्नीस ईस्वी तक भारत में राज किया, उनके शासनकाल में निरंतर रूप में कृषक, कृषि, भूमि की व्यवस्था शोषणपूर्ण अत्याचार पूर्ण बनती चली गई। इस स्थिति के कारण किसानों में असंतोष व विद्रोह का वातावरण बन गया। इस समय जमींदारों, साहूकारों का शोषण अत्यधिक रूप में बढ़ गया था। इस स्थिति में कृषकों ने सरकार, जमींदारों, साहूकारों के विरुद्ध आंदोलन किए। ये कृषक आंदोलन भी अंग्रेजी शासनकाल में कृषिगत ढांचे का महत्वपूर्ण अंग बन गए थे। दो दशमलव पाँच कृषि संरचना का प्रभाव। अंग्रेजी शासनकाल के अंतर्गत भारत में कृषि संरचना का जो स्वरूप रहा, उसके सामाजिक आर्थिक दृष्टि से महत्वपूर्ण परिणाम हुए। अंग्रेजी शासनकाल में सत्रह ईस्वी से उन्नीस ईस्वी तक भूमि की व्यवस्था, भू राजस्व की नीति, कृषकों की श्रेणी, वर्ग, उनकी स्थिति, कृषि का स्वरूप, भूमि से संबंधित नियम प्रणालियों का जो परिवर्तित स्वरूप रहा, उससे भारत में भूमि, कृषक, कृषि व भू राजस्व व्यवस्था अत्यधिक रूप से प्रभावित हुई। पृष्ठ चौंतीस। भारत में कृषि संरचना के परिणाम स्वरूप कृषकों के प्रति शोषण, अन्याय, अत्याचार, उपेक्षा की नीति को विशेष बल मिला। उनकी इस स्थिति में सुधार होने के स्थान पर शोचनीय स्थिति बन गई थी। कृषकों में असंतोष एवं विद्रोह की भावना प्रज्वलित हुई, क्योंकि अंग्रेजी शासनकाल में कृषकों के हितों, उद्देश्यों, उनके भूमि पर अधिकार, उचित पारिश्रमिक, आर्थिक लाभ, सामाजिक सुरक्षा आदि के प्रति उपेक्षा की नीति को अपनाया गया। कृषकों को भूमि के प्राकृतिक अधिकारों से वंचित कर दिया गया था। जो कृषक किराएदार कृषक थे, उनसे अत्यधिक लगान की वसूली की जाती थी। इसमें उनका शोषण भी होता था। इसी प्रकार कृषि संरचना में कृषकों का साहूकारों, जमींदारों द्वारा अत्यधिक शोषण किया जाता था। सरकार व न्यायालय द्वारा भी उन्हें कोई संरक्षण प्राप्त नहीं होता था, बल्कि जमींदारों व साहूकारों का पक्ष लिया जाता था। कृषकों की इस दयनीय स्थिति के परिणाम स्वरूप कृषकों ने सरकार के विरुद्ध आंदोलन का सहारा लिया। इस स्थिति के फलस्वरूप भारत में कृषक आंदोलनों को प्रोत्साहन मिला।
अंग्रेजी शासनकाल में भारत में जो कृषि संरचना का विकास हुआ, उसके परिणाम स्वरूप कृषि के क्षेत्र में पिछड़ापन और उसके पतन का मार्ग प्रशस्त हो सका। इसका कारण ये था कि अंग्रेजी सरकार ने कृषि के क्षेत्र में विकास संबंधी आवश्यक कदम नहीं उठाए, बल्कि उपेक्षा के दृष्टिकोण को अपनाया। अंग्रेजी सरकार भारत में कृषि की उपेक्षा करके इंग्लैंड का आर्थिक विकास करना अपना उद्देश्य मानते थे। उन्होंने कृषि उत्पादन में कच्चा माल प्राप्त करके इंग्लैंड में उससे उत्पादित माल तैयार करवाकर आर्थिक लाभ कमाया। इस स्थिति के कारण भारतीय कृषि का पतन होना प्रारंभ हो गया। कृषि हेतु उत्तम खाद, बीज व सिंचाई के साधनों को उपलब्ध न करवाना, कृषि संबंधी यंत्रों, उपकरणों की व्यवस्था पर्याप्त मात्रा में न करवाना, कृषि के क्षेत्र में अत्यधिक करों की विद्यमानता आदि की स्थिति के परिणाम स्वरूप भारत में कृषि और कृषि उत्पादन में कमी तथा पतन का स्वरूप संभव हुआ। भारत में अंग्रेजी शासन के अंतर्गत कृषि संरचना में भू राजस्व व्यवस्था तथा इस व्यवस्था हेतु जो प्रणालियाँ स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था, रैयतवाड़ी व्यवस्था, महलवाड़ी व्यवस्था लागू की गई, वे दोषपूर्ण तरीकों व सिद्धांतों पर आधारित थीं। परिणाम स्वरूप राजस्व वसूली में अव्यवस्था, शोषण, अत्याचार की स्थिति को प्रोत्साहन मिला। अंग्रेजी सरकार को वास्तविक आमदनी प्राप्त नहीं हो सकी, जिसके कारण अंग्रेजी सरकार को आर्थिक हानि हुई। कर्मचारी व अधिकारी भ्रष्ट हो गए तथा कृषकों का आर्थिक शोषण हुआ। कृषि संरचना के परिणाम स्वरूप कृषि भूमि का भी पतन हुआ। भू राजस्व व्यवस्था, भूमि का वर्गीकरण, भूमि के संबंध में समय समय पर लागू की गई नीतियों के कारण भूमि उपविभाजन, अपखंडन भूमि।